हेलो साथियों कैसे हैं आप सभी उम्मीद करता हूँ कि आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपने बोर्ड एक्जाम की तैयरी कर रहे होंगे साथियों आज हम कच्छा 10 के विज्ञान विशय के एक महतपूर अध्याय रासायनिक अभिक्रियाएं एवं समीकरण इस पर कुछ महतपूर प्रशनों को लेके आए हैं जो आपके बोर्ड एक्जाम 2022 में पूछे जा सकते हैं तो साथियों वीडियो को पूरा एंड तक देखियेगा जिससे कि आपको उन सभी महतपूर प्रशनों और उनके सलूसंस के बारे में पता लग सके तो साथियों नेश्ट स्लाइड पर चलते हैं यहां पर साथियों आती लग उत्तरी प्रशन दिये गए हैं जो आपके पेपर में दो अंक के पूछे जाते हैं चलिए पहला प्रशन पढ़ते हैं जैसे कि आपके स्क्रीन पर दिखी रहा है पहला प्रशन है रासायनिक समिकरण में अभिकारक तथा उत्पाद किस प्रकार लिखे जाते हैं तो साथियो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि रासायनिक समिकरण यहाँ पर जो रासायनिक समिकरण दिया गया है ये क्या होता है पहले हमको इसके बारे में जानना पड़ेगा तभी तो हम जानेंगे अभिकारक क्या होते हैं और उत्पाद क्या होते हैं ठीक है तो ध्यान से द उनके रासायनिक सुत्रों का उपयोग करते हैं तब उसे रासायनिक समीकरण कहते हैं कई बार एक्जाम में यही कोशन पूछ लिए जाता है रासायनिक समीकरण किसे कहते हैं तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ, जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिक्रिया में अभिकारक एवं उत्पाद की जगहां उनके रासायनिक सुत्रो का उपियोग करते हैं तब उसे रासायनिक समिकरण कहते हैं तो आपको यह परिभासा समझ में आ गया होगा जब किसी रासायनिक अभिक्रिया में अभिकारक एवं उत्पाद की जगहां उनके रासायनिक सुत्रो का उपियोग करते हैं तब उसे रासायनिक समिकरण करते हैं जैसे यहां पर एक्जामपल की तौर पर हम यहां पर देखें मैगनीसियम की किरिया जब किस से कराते हैं ऑक्सीजन मैगनीसियम की किरिया किस से कराते हैं ऑक्सीजन से कराते हैं मैगनीसियम किरिया जब किस से कराते हैं ऑक्सीजन से कराते हैं तो क्या बनता है हमारा बनता है मैगनीसियम आक्साइड क्या बनता है Magnesium Magnesium Oxide बनता है है ना क्या ये राशाइनिक समिकरण है ये राशाइनिक समिकरण नहीं है क्योंकि यहाँ पर Magnesium Oxygen ऐसे लिखा है अब हम इसको सूत्र लिख देते हैं राशाइनिक सूत्र लिख देते हैं Magnesium का प्रतिक क्या होता है Mg होता है और आक्सीजन का प्रतिक क्या होता है O2 होता है और मैगनिसियम आक्साइड का रासायनिक सुत्र क्या होता है MZO होता है तो ये क्या हो गया हमारा ये हो गया रासायनिक समीकरण ये क्या हो गया रासायनिक समीकरण है ना अब ध्यान से देखिए साथियों इधर तरफ जो लिखा जाता है ये क्या है ये है अभिकारक ये क्या है अभिकारक ये भी क्या है ये भी है अभिकारक ये भी क्या है अभिकारक और ये क्या है ये है हमारा उत्पाद ये क्या है उत्पाद जो हमारा अभिकारक होता है वो इधर लिखा जाता है जो अभिकारक होता है वो किधर लिखा जाता है इधर लिखा जाता है और जो उत्पाद होता है वो इस तरफ लिखा जाता है और ये जो तीर है ये जो तीर दिख रहा है ये क्या दखा रहा है ये बता रहा है कि अभिकिरिया की दिसा ये किसको बताता है अभिकिरिया की दिसा ये अभिकरिया की दिसा को बताता है और जो अभिकारक हैं अगर एक से ज़्यादा अभिकारक हैं तो उनको लिखने से पहले प्लस का चिन लगाते हैं दिखिए मैगनीसियम भी अभिकारक है ओक्सीजन भी अभिकारक है एक से ज़्यादा अभिकारक है तो क्या लिखे हैं यहाँ पर प्लस चिन लगा कर लिखे हैं अगर माल लीजिए उतपाद भी एक से ज़्यादा होता तो magnesium oxide के अलावा यहाँ पर प्लस लगाते और कुछ लिखते हैं लेकिन उतपाद यही है तो यहाँ पर प्लस चिन नहीं लगाएंगे आपको यह समझ में आ गया होगा तो इसका answer देखिए साथियों क्या लिखा है रासाइनिक समी करण में अभिकारक बाई और लिखे जाते हैं यहाँ पर जो अभिकारक है यह किधर लिखे जाते हैं यह अभिकारक बाई और लिखे जाते हैं और जो उत्पाद है वो कि तरफ लिखा जाता है उस पाद दाई और लिखा जाता है ठीक है तो यहाँ पर ध्यान से पढ़िए रासानिक समीकरण में अभिकारक बाई और लिखे जाते हैं एक से अधिक अभिकारक होने पर उनके मद्ध प्लस का चिन लगाया जाता है मैंने आ उत्पादों को समीकरण के दाई और लिखा जाता है जो उत्पाद है यह समीकरण के किस और लिखा गया है दाई और जो अभिकारक है यह किस और लिखा गया है बाई और ठीक है तथा इनके मद्ध भी प्लस का चिन लगा दिया जाता है अगर एक से अधिक उत्पाद है तो उनको लिखने के बाद प्लस का चिन लगाते हैं अभिकार को तथा उत्पादों के मद एक तीर लगाया जाता है यह दिखिए यह एक तीर है यह क्या दरसाता है जिसकी दिसा यहां पर दसा लिखा है जिसकी दिसा उत्पादों की ओर होती है यह तीर अभिक्रिया की दिसा का बोध कराती है तो आपको सौंज में आ गया होगा कि अभिकारक क्या होते हैं जो अभिक्रिया की बाईयों लिखे जाते हैं और उत्पाद क्या होते हैं जो अभिक्रिया के दाईयों लिखे जाते हैं एक से अधिक अभिकारक होने पर उनके बीच में प्लस का चिन लगाते हैं और एक से अधिक उत्पाद होने पर उनके बीच में प्लस का चिन लगाते हैं और जो तीर होता है वो अभिक्रिया की दिशा का बोध कराता है नेश्ट कोश्चन की तरफ चलते हैं साथियों, नेश्ट कोश्चन है, संतुलित रासायनिक समिकरण किसे कहते हैं? तो यहां पर उत्तर लिखा है, किसी रासायनिक अभिकरिया में भाग लेने वाले अभिकारक तथा प्राक्त उत्पादों में उपस्थित विभिन तत्तों के पर्मार्णों की संख्या समान होने पर संतुलित रासायनिक समिकरण कहलाता है। तो ध्यान से दिखिए, जब मेगनीसियम की अभिकरिया किस से कराते हैं? ऑक्सीजन से, तो क्या बनता है? मेगनीसियम ऑक्सायड बनता है, क्या ये संतुलित समिकरण है? ये संतुलित समिकरण नहीं है, ये कैसा है? आसंतुलित समिकरण है, तो इसको संतुलित कैसे करेंग यहाँ पर देखेंगे कि magnesium के कितने परमाणू है यहाँ पर magnesium के एक परमाणू है और यहाँ पर भी magnesium के एक परमाणू है अभिकारक में magnesium के एक परमाणू है और उत्पाद में भी magnesium के एक परमाणू है अब oxygen देखिए oxygen के कितने परमाणू है दो है O2 है ना O2 O2 मतलब 2 O है O2 मतलब 2 O है तो ठीक है oxygen के 2 परमाणू है लेकिन यहाँ पर तो oxygen के A की ही परमाणू है तो यह समिकरण असंतुलित हो गया अब हमको इसको संतुलित करना है तो यहाँ पर लिखिए magnesium और यहाँ पर लिखिए oxygen O2 और इधर 3 लगाईए M0 लिखिए अगर हम यहाँ पर 2 का गुला कर दे किसका गुला कर दे 2 का गुला कर दे तो ध्यान से देखिए magnesium के यहाँ पर परमाणू कित्ते हो जाएंगे दो हो जाएंगे और oxygen के भी कित्ते हो जाएंगे अब अभिकारक में देखी ऑक्सिजन के दो परमाड़ तो पहले से ही है लेकिन मैगनीसियम के एक ही है अगर हम दो से गुड़ा कर देंगे तो देखिए मैगनीसियम के भी दो परमाड़ हो गए ऑक्सिजन के भी दो परमाड़ हो गए ये कहा पर है अभिकारक में, यह कहाँ पर है, अभिकारक में, मैगनीसियम भी दो है, और अक्सीजन भी दो है, मतलब इसके दो ही परमाड़ू है, और उत्पाद में भी मैगनीसियम के दो परमाड़ू हो गए, और अक्सीजन के भी दो परमाड़ू हो गए, ठीक है, तो यह कैसा समिकरण ये हमारा संतूलित समीकरण बन गया तो आप समझ गये होंगे कि संतूलित समीकरण के होता है किसी राशानिक अभिक्रिया में भाग लेने वाले अभिकारक तथा प्राप्त उत्पादों में उपस्थित विभिन्न तत्तों के परमाडू की संख्या समान होने पर संतुलित राशानिक संतुलित कहलाता है नेश्ट कोस्चन की तरफ चलते हैं देखिए साथियों नेश्ट कोस्चन है उपचयन तथा अपचयन क्या है तो साथियों वह अभिक्रिया जिसमें एक राशानिक इस्पीसीज इलेक्टरानों का हास्र करती है उपचयन कहलाती है वह राशानिक अभिक्रिया जिसमें एक राशानिक इस्पीसीज इलेक्टरानों का हास्र करती है उपचयन कहलाती है मतलब मैं यहाँ पर लिख्यूं माली यह एक राशानिक अभिक्रिया हुई और यह है एक राशानिक इस्पीसीज एक रासायनिक स्पीसीज है ये क्या कर रही है इलेक्टरान का हास्र कर रही है देखिए मैं इलेक्टरान निकाल दिया हूँ यानि इलेक्टरान का हास्र कर रही है तो इसको क्या बोलेंगे इसको बोलेंगे उपचैन इसको क्या बोलेंगे उपचैन और माली यही एक रासायन रासायनिक इस्पीसीज है यह क्या कर रही है इलेक्ट्रान ग्रहन कर रही है यानि इलेक्ट्रान प्राप्त कर रही है तो इसको क्या बोलेंगे इसको बोलेंगे अबचैन क्या बोलेंगे अबचैन तो यहाँ पर देखिए वह अबक्रिया जिसमें एक रासायनिक प्राप्त करती है अपचयन कहलाती है और वह रसानिक अबक्रिया जिसमें एक इस्पीसीज इलेक्टरन का हास्त करती है क्या कहलाती है उपचयन कहलाती है ओके नेश्ट कोस्चन की दरफ चलते हैं नेश्ट कोस्चन है साथियों वायू में जलाने से पहले मैगनीसियम रीबन को साफ क्यों किया जाता है तो साथियों मैगनीसियम धातू सामान्य ताप पर नम वायू की उपस्थिती में मैगनीसियम आकसाइड बनाता है आपने देखा होगा मैंने यहाँ पर रियक्शन उपरी सतह पर जमा रहता है जो मैगनीसियम रिबन की उपरी सतह पर जमा रहता है इसलिए इसे वाई में जलाने से पहले रेग माल से रगड कर साफ की देता है ताकि आसानी से आक्सीजन से सयोग कर सके है ना जो मैगनीसियम धातु है वो समाने ताप पर नम वाई की उपस्त च्भासिती में मगनीसियम आक्साइड बनाता है और यह जो मैगनीसियम आक्साइड है साथियों यह क्या होता है? magnesium ribbon के उपनी सिता पर जमा हो जाता है इसलिए इसे y में जलाने से पहले रेगमल से रगड़ कर क्या करते हैं साफ करते हैं और साफ इसलिए करते हैं ताकि आस्थानी से oxygen से सायोग कर सके ओके next question की तरफ चलते हैं साथियों next question है किसी पदार्थ यक्स के विलियन का उपयोग सभेदी सभेदी करने के लिए होता है पदार्थ एक्स का नाम तथा इसका रशानिक सूत्र लिखिए तो साथियों को पता है सभेदी करने के लिए किसका उपयोग की जाता है तो सफेदी करने के लिए साथियों जो होता है वो कैलसियम आकसाइड का उपयोग की जाता है सफेदी करने के लिए किसका उपयोग की जाता है कैलसियम आकसाइड का उपयोग की जाता है तो वो पदार्थ क्या है? वो पदार्थ कैल्सियम आक्साइड है और इसका रासाइनिक सुत्र क्या है? उसका रासाइनिक सुत्र है साथियों CAO पिर दूसरा कहरा है उपर फश्ट में लिखे पदात X की जल के साथ अभिक्रिया लिखिए तो साथियों जब कैलसियम आकसाइड की जल से अभिक्रिया कराते हैं तो कैलसियम हड्राकसाइड बनता है और उर्समा निकलती है तो यह आपको याद करना है कि कैलसियम आकसाइड की जब किससे अभिक्रिया कराते हैं ह2O यानि जल से कराते हैं तो कैलसियम हड्राकसाइड यानि CAOH का टेकेंटू बनता है और इससे उसमा निकलती है है ना तो यह हो गया इसका समीकराण निस्ट कोशन की दरफ चलते हैं निस्ट कोशन है एक भूरे रंग का चमकदार तत्व यक्स को वाई की उपस्थिती में गर्म करने पर वह काले रंग का हो जाता है इस तत्व एक्स एवं उस काले रंग के योगिक का नाम लिखिए तो साथि जो भूरे रंग का चमकदार तत्व है वो क्या है भूरे रंग का चमकदार तत्व जो है वो क्या है साथियों वो हमारा कापर होता है ठीक है और जब इसको वाई की उपस्थिती में गर्म करते हैं तो यह किसमें कनवर्ट हो जाता है यह काले रंग के पदार्थ में कनवर् रंग के पदार्थ में convert हो जबता है और यह काले रंग का पदार्थ क्या होता है साथियों यह होता है copper oxide यानी coo काले रंग का पदार्थ क्या होता है copper oxide और इसका रासाइनिक सुत्र क्या है COO होए next question की तरफ चलते है next question है लोहे की वस्तियों को हम पेंट क्यों करते हैं तो साथियों ये तो बहुत ही आसान कोश्चन है और NCRT में दिया गया है लोहे की वस्तियों को हम पेंट इसलिए करते हैं ताकि उस पर क्या ना लगे जंग ना लगे है ना ये तो बहुत ही नारमल सी बात है आपको पता होता है लोहे की यहाँ पर देख लेते हैं क्या लिखा है लोहे की वस्तुओं पर पेंट करने से उसकी अभिक्रिया वाई में उपस्थित नमीवा आक्सीजन से नहीं हो पाती है तता वा जंग लगने से बच जाती है क्या कह रहा है लोहे की वस्तुओं पर जब हम जैसे माली यह लोहे की वस्तुओं है और इस पर हम क्या कर देते हैं पेंट लगा देते हैं तो जब pent लगाते हैं तो y में जो उपस्थित नमी है और y में उपस्थित जो oxygen है ये इससे क्या होता है साथियों ये इससे अभिक्रिया नहीं कर पाते हैं जब अभिक्रिया नहीं होती है तो क्या होता है जंग नहीं लग पाता है है ना तो लोहे की वस्तुवों पर pent करने से उसकी अभिक्रिया वाईव में उपस्थित नमी वा ऑक्सिजन से नहीं हो पाती है तथा जंग लगने से बच जाती है नेस्ट कोश्चन की तरफ चलते हैं नेस्ट कोश्चन है तेल एवं वसायुक्त खाद्य पदार्थों को नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है क्योंकि एसा करने से ये खाद्य पदार्थ वाईव में उपस्थित आक्सीजन से अभिक्रिया करके आक्सिक्रित नहीं होते हैं इस प्रकार खाद्य पदार्थ को लंबे समय तक सुरच्छित रखा जा सकता है साथियों तेल एवं वसायुक्त जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनको नाइट्रोजन से प्रभावित क्यों किया जाता है इसलिए किया जाता है ताकि वो एक खाद्य पदार्थ आक्सीजन से अभिक्रिया करके आक्सिक्रित ना हो और जब आक्सिक्रित नहीं होंगे तो ये खाद्य पदार्थ लंबे समय तक सुरच्छित रखे जा सकते हैं तो साथियों ये नौ महतपूर कोश्चन है जो आपके एक्जाम 2022 में पूछे जा सकते हैं ऐसा नहीं है कि यही कोश्चन आएगा लेकिन इन सब में से एक से नौ तक हमने जो कोश्चन कराया है इन में से कोई ना कोई कोश्चन आपके एक्जाम में जरूर देखने को मिलेगा यही question रहेंगे लेकिन थोड़ा सा language बदल देता है है ना ऐसे कह देगा कि तेल एवं वसायुक्त खादे पदार्थों को nitrogen से प्रभावित क्यों किया जाता है एक तो यह से question पूछ लेता है या ऐसे भी पूछ लेता है तेल एवं वसायुक्त खादे पदार्थों को लंबे समय तक सुरचित रखने के लिए किसका उप्योग किये जाता है तो nitrogen को उप्योग किये जाता है ऐसे पूछ सकता है तो question तो यही रहेंगे बस थोड़ा सा language क्या करेगा different कर देगा है ना तो साथियों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो क्या करिए वीडियो को क्या करिए वीडियो को क्या करिए वीडियो को like कीजिए और channel पर नए है तो channel को क्या कीजिए चैनल को सस्क्राइब कर लिए और वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा सेयर की गिए हम आपके लिए ऐसी ही important वीडियो बनाते रहेंगे जो आपके board exam में बहुत ही ज़्यादा महत्पूर हो चलिए साथियो मिलते हैं next वीडियो में तब तक जैहिन बंदिमात